आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Which of the following algae shows physiological anisogamous type of sexual reproduction by involvement of non-motile gametes? पूछा गया है कि कौन से इन चारों में से ऐसे एल्गे हैं जहाँ पे क्या होता है कि anisogamous type of sexual reproduction पाया जाता है और नॉन मोटाइल gametes फॉर्मेशन दिखाई देता है। तो पहले बात करते हैं कि anisogamous का मतलब क्या होता है। तो यहाँ पे जो gametes फॉर्मेशन होते हैं वो बेसिकली डिसिमिलर स्ट्रक्चर के होते हैं। जैसे कि for example two type of gametes पाया जाता है, एक होता है मेल और दूसरा होता है फीमेल। तो इसमें क्या होता है कि मेल जो होते हैं ये स्मॉल होते हैं और मोटाइल स्ट्रक्चर के होते हैं, और अगर देखा जाए तो ये स्विम भी कर पाते हैं, यहाँ पे फ्लैजिला पाया जाता है। लेकिन वहीं पे जब फीमेल का बात करते हैं तो फीमेल gametes यहाँ पे लार्ज होते हैं और नॉन मोटाइल होते हैं, जिसमें फूड स्टोरेज पाया जाता है और जिसकी वजह से ये एकदम से स्टेराइल या फिर हम कह सकते हैं कि एक ही जगह पे अटैच्ड रहते हैं। और ऐसे फर्टिलाइजेशन को ही anisogamous फर्टिलाइजेशन या फिर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहा जाता है। तो इसी हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो इन सभी एल्गे में से पोरफायरा एक ऐसा एल्गे है जहाँ पे ये सिचुएशन या फिर anisogamous टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन पाया जाता है, जहाँ पे डिसिमिलर gametes प्रोड्यूस होते हैं by male and female structure. इसलिए हम लोग फर्स्ट ऑप्शन को ही यहाँ पे टिक कर लेंगे। वहीं अगर स्पाइरोगाइरा का बात कहा जाए तो यहाँ पे ऊगैमस टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन होता है। वहीं सारगैसम और यूलोथ्रिक्स का बात किया जाए तो यहाँ पे आइसोगैमस टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन दिखाई देता है। इसलिए हमारा फर्स्ट ऑप्शन ही इस रेस्पेक्ट में करेक्ट हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।